नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का हमारे YouTube channel techno banking में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आप लोग को एक्सिस बैंक के रिवार्ड क्रेडिट कार्ड के सभी features, benefits, eligibility and criteria and charges के बारे में पूरा डिटेल में जानकारी देने वाले हैं, ताकि अगर आप लोग भी इस क्रेडिट कार्ड को लेने के बारे में सोच रहे हो तो इस क्रेडिट कार्ड के सभी मेरिट डिमेरिट आप लोग को अच्छे से पता चल पाए। तो वीडियो आप लोग प्लीज़ एंड तक जरूर देखना। साथ ही अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर जरूर कर देना। तो आइए दोस्तों, बिना समय को आए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के फीस एंड चार्जेस के बारे में। तो यह क्रेडिट कार्ड 1000 रुपये प्लस जीएसटी के ज्वाइनिंग और एनुअल फीस के साथ आता है। बट अगर आप लोग इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू प्रीवियस ईयर में 2 लाख रुपए या फिर 2 लाख रुपए से ज़्यादा का स्पेंडिंग कर देते हो तो आपकी जो एनुअल फीस है वो वेव ऑफ कर दी जाएगी। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को welcome benefit भी देखने को मिल जाता है। क्रेडिट कार्ड रिसीव होने के 30 डेज के अंदर आपको अपने क्रेडिट कार्ड से 1000 रुपये या फिर 1000 रुपये से ज़्यादा का ट्रांजेक्शन करना है। Then आप लोग को 5000 as reward point as a welcome benefit मिल जाते हैं और इसके एक एज रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू होती है 20 पैसा, यानी कि अगर आप लोग इक्वल करोगे 5000 एज रिवार्ड पॉइंट को 1000 रुपये के वैल्यू के आपको welcome benefit मिल जाता है। इस तरीके से आप लोग ये भी कह सकते हो जो आपका ज्वाइनिंग फीस है 1000 रुपये वो आपकी रिवर्स हो जाती है। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को माइलस्टोन बेनिफिट भी देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू एक महीने के अंदर 30,000 रुपये या फिर इससे ज़्यादा का स्पेंडिंग कर देते हो तो वहाँ पर आप लोग को एक्स्ट्रा 1500 एज रिवार्ड पॉइंट भी मिल जाते हैं। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को every year anniversary benefit भी देखने को मिल जाता है। एनिवर्सरी मतलब आपका एनिवर्सरी नहीं, ये कार्ड का एनिवर्सरी है, मतलब कि जिस दिन भी आपको क्रेडिट कार्ड रिसीव होता है वो आप उसको समझ लीजिए एनिवर्सरी। तो नेक्स्ट जब भी इसका आप लोग इस क्रेडिट कार्ड का आप लोग एनुअल फीस पे करते हो तो उस डे में आप लोग को एक एनिवर्सरी गिफ्ट भी मिलता है अप टू 1000 रुपीज़ का। और ये जो एनिवर्सरी गिफ्ट है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा। इसके साथ ही अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के रिवार्ड सिस्टम के बारे में। तो इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू कहीं पे भी अगर आप लोग स्पेंडिंग करते हो तो वहाँ पे आप लोग को पर 125 यानी कि पर 125 रुपये के स्पेंड पे आप लोग को 2 एज रिवार्ड पॉइंट दिए जाते हैं। इसके साथ ही इनके कुछ स्पेशल कैटेगरीज हैं जैसे कि अपैरल्स, इसके साथ ही डिपार्टमेंटल स्टोर। तो इन स्पेशल कैटेगरीज में अगर आप लोग स्पेंड करते हो तो वहाँ पे आप लोग को पर 125 रुपीज़ स्पेंड पे 10 रिवार्ड पॉइंट दिए जाते हैं। इसके साथ ही ये जो रिवार्ड पॉइंट दिए जा रहे हैं 10 रिवार्ड पॉइंट, इसमें आप लोग को एक कैपिंग भी देखने को मिल जाती है। एक महीने के अंदर आप लोग मैक्सिमम 7,000 रुपये तक के ट्रांजैक्शन पे ही आप लोग को ये 10 रिवार्ड पॉइंट दिए जाएंगे। इसके ऊपर का अगर आप लोग का ट्रांजैक्शन होता है इन स्पेशल कैटेगरीज में, जैसे कि डिपार्टमेंटल स्टोर या फिर अपैरल्स पे, तो वहाँ पे आप लोग को नॉर्मल रिवार्ड पॉइंट दिए जाएंगे, जैसे कि 120 पर 125 स्पेंड पे आप लोग को 2 एज रिवार्ड पॉइंट ही दिए जाएंगे। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग के पेट पूजा का भी खासा ख्याल रखा गया है। अगर आप लोग इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू स्विगी पे स्पेंडिंग करते हो तो वहाँ पे आप लोग को 30% का डिस्काउंट ऑफ देखने को मिलेगा। इसके लिए आप जब भी स्विगी के थ्रू कोई भी फूड ऑर्डर करना तो वहाँ पे आप लोग को एक्सिस 30 कूपन कोड यूज करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे भी एक कैपिंग आपको देखने को मिलती है, एक ऑर्डर पे मैक्सिमम आप लोग 150 रुपये सेविंग कर सकते हो, यानी कि 150 रुपये का ही मैक्सिमम आपको एक ऑर्डर पे डिस्काउंट मिलेगा। और ये डिस्काउंट पाने के लिए आप लोग को मिनिमम 200 रुपीज़ या फिर 200 रुपीज़ से ज़्यादा का ट्रांजेक्शन एक बार में स्विगी पे फूड ऑर्डर के लिए करना पड़ेगा। और ये डिस्काउंट महीने में एक महीने में दो बार ही आप लोग ले सकते हो। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को 2 कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस की भी फैसिलिटी मिल जाती है पर क्वार्टर, यानी कि साल में आप लोग को 8 free complimentary airport lounge access की फैसिलिटी मिल जाती है। साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को 1% का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिल जाता है। इसके लिए आप लोग का फ्यूल पे ट्रांजैक्शन 400 रुपीज़ से लेकर मैक्सिमम 5000 रुपीज़ के बीच में रहना चाहिए। लेकिन यहाँ पे भी आप लोग को एक कैपिंग देखने को मिलती है, एक बिलिंग साइकिल में यानी कि एक महीने के अंदर मैक्सिमम 400 रुपीज़ ही आप लोग इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू फ्यूल पे सेव कर सकते हो। इसके साथ ही इन्होंने कुछ कैटेगरीज को रिवार्ड पॉइंट के बाहर रखा है, यानी कि उस कैटेगरी पे अगर आप लोग ट्रांजेक्शन करते हो तो वहाँ पे आप लोग को रिवार्ड पॉइंट नहीं दिए जाएंगे, जैसे कि Transportation and tolls, utility bill payment करते हो या फिर इंश्योरेंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन पे अगर आप लोग को ट्रांजेक्शन करना है या फिर government institution, wallet, rent payment, fuel पे अगर आप लोग ट्रांजेक्शन करते हो तो वहाँ पे आप लोग को कोई भी रिवार्ड पॉइंट नहीं दी जाएंगी। इसके साथ ही इस क्रेडिट कार्ड में आप लोग को इंश्योरेंस का भी अच्छा खासा बेनिफिट्स मिल जाता है। इसके साथ ही अगर आप लोग इनके डाइनिंग पे इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू स्पेंड करते हो तो एक्सिस बैंक के करीब 1500 से ज़्यादा जो पार्टनर रेस्टोरेंट है उस पर अगर आप लोग कोई भी स्पेंडिंग इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू करते हो तो वहाँ पे आप लोग को अप टू 15% के हिसाब से मैक्सिमम 500 रुपीज़ का ऑफ भी देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, अभी तक मैंने आप लोग को इस क्रेडिट कार्ड के सभी features, benefits, eligibility and criteria अभी तक आपको नहीं बताया। तो इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल और मैक्सिमम 70 यानी कि 70 साल होनी चाहिए। अगर आप लोग ये क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तो फिर आप लोग ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो। साथ ही फीस एंड चार्जेस के बारे में मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बता दिया।
तो अब बारी है हमारे ओपिनियन की कि आपको ये क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या फिर नहीं। तो देखिए, क्रेडिट कार्ड के जो रिवार्ड सिस्टम है, इसके साथ ही जो क्रेडिट कार्ड में आप लोग को माइलस्टोन बेनिफिट मिल जाते हैं प्लस welcome benefit मिल जाते हैं, वो तो काफ़ी हद तक सही है, लेकिन फिर भी इस क्रेडिट कार्ड का ज्वाइनिंग और एनुअल फीस दोनों ही बहुत महंगा है। 1000 रुपये प्लस जीएसटी, इससे थोड़ा सा तो कम होना चाहिए, लेकिन जितना बेनिफिट मिल रहा है उसके हिसाब से ही इसका ज्वाइनिंग और एनुअल फीस होना चाहिए। तो उसके हिसाब से ये ज्वाइनिंग और एनुअल फीस मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। बाकी आप लोग की क्या राय इस क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट्स के बारे में, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय हमारे साथ शेयर जरूर कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना सा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग एटलीस्ट एक लाइक और अपने सभी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर जरूर कर देना जिनको भी ये क्रेडिट कार्ड चाहिए होगा। इसके साथ ही अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो इसी तरह की बैंकिंग अपडेट के लिए प्लीज़ हमारे चैनल technobanking को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। मिलते हैं आप सभी लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।